यह कहानी एक लालची लोमड़ी की है। एक बार की बात है कि एक जंगल में एक लालची लोमड़ी रहा करती थी। गर्मियों के दिन थे और वो भूखे परेशान होकर जंगल में भटक रही थी। बहुत देर जंगल में भटकने के बाद लोमड़ी को एक खरगोश मिला, लेकिन खरगोश मिलने के बाद लोमड़ी ने खरगोश को खाने के बजाय उसे छोड़ दिया, क्योंकि वो इतना छोटा था कि उसे खाने से लोमड़ी का पेट कहाँ भरने वाला था। यह सोचकर उसने खरगोश को नहीं खाया। इसके बाद लोमड़ी आगे बढ़ी। भूखी लोमड़ी को एक हिरन दिखा। हिरन को देखते ही लोमड़ी के मुंह में पानी आने लगा। लोमड़ी हिरन को पकड़ने के लिए जैसे ही पीछे दौड़ने लगी, लोमड़ी ने अपनी पूरी ताकत से हिरन के पीछा किया, पर हिरन लोमड़ी को कहाँ पकड़ में आने वाली थी। वो वन टू थ्री हो गई, मतलब वो भाग गई। जब लोमड़ी खाने की तलाश में बहुत थक चुकी थी, जब लोमड़ी के हाथ हिरन भी नहीं लगा तो लोमड़ी सोचने लगी, इससे अच्छा तो यह होता कि वह छोटे खरगोश को ही मैं खा लेती, जिसके खाने से थोड़ा तो भूख कम होता। कुछ देर आराम करने के बाद लोमड़ी खरगोश को ढूंढने के लिए फिर जंगल में भटकने लगी। जंगल में खरगोश को ढूंढते हुए लोमड़ी वहां पहुंची जहां उसने खरगोश को देखा था, लेकिन लोमड़ी को खरगोश नहीं दिखा। थक हार के लोमड़ी वहीं बैठ गई, जिसके बाद कई दिनों तक लोमड़ी भूखी रही। कुछ दिन के बाद उसे खाना नसीब हुआ। बच्चों, इस कहानी से हमें शिक्षा यह मिलती है कि लालच नहीं करना चाहिए, जितना मिले उतना में सब्र करना चाहिए। जैसा एक बहुत प्रसिद्ध कहावत है, लालच बुरी बला है। हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल घंटा जरूर बजाएं।